This matter has been pending for a very long period of time. जहां तक इसमें अवैध भवन के निर्माण की बात है, उस पे सरकार ने संज्ञान लिया है। अगर ये अवैध पाया जाता है तो निश्चित तौर से इसको demolished किया जाएगा। What I am trying to say that this matter has been pending for a very long period of time. जहां तक इसमें इलीगैलिटी की बात है, जहां तक इसमें अवैध भवन के निर्माण की बात है, उस पे सरकार ने संज्ञान लिया है। और मैंने विधानसभा के सभा पटल पे भी ये पूरी मजबूती से कहा है कि जैसे ही इसमें एमसी कमिश्नर का फैसला आता है, according to the rule of law and within the ambit of law, इसके ऊपर कार्रवाई करवाई जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर ये अवैध पाया जाता है तो निश्चित तौर से इसको demolished किया जाएगा, मगर हमें कानून की प्रक्रिया को सर्वश्रेष्ठ रखना है और कानून की प्रक्रिया से आगे चलना है। और मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि हम चाहते हैं कि Himachal Pradesh में शांति का माहौल बना रहे, आपसी प्यार का माहौल बना रहे। और मैं फिर से आपके सभी टीवी चैनल्स के माध्यम से, क्योंकि एक कुछ पिक्चर जो है वो राष्ट्रीय स्तर पे और प्रदेश स्तर पे पेंट करने की कोशिश करी जा रही थी, मैं आंकड़ों के साथ विद फैक्ट्स इस चीज को फिर से दोहरा रहा हूं। और इतिहास के पन्नों में ये चीज बिल्कुल साफ दर्ज है कि Himachal Pradesh देश का पहला राज्य था जहां पे धर्मांतरण का कानून कांग्रेस पार्टी की सरकार ने, जब वीरभद्र सिंह जी प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, 2006 में इसको लागू किया गया था। This is a matter of fact, this is a matter of history, और ये हिमाचल के इतिहास में दर्ज है, इसको कोई नहीं बदल सकता। और दूसरा, हिमाचल में सैकड़ों मंदिरों के निर्माण के लिए, पुनर्निर्माण के लिए करोड़ों रुपए कांग्रेस की सरकार ने समय-समय पर सरकारों, अ, जो है मंदिरों के निर्माण के लिए दिए हैं। हमारे सेंटिमेंट्स कुछ भी हो सकते हैं। हम, I am proud to be a Sanatani, I am proud to be a Hindu, और मैं तो खुद जो है वो प्रभु श्री राम का आशीर्वाद लेने के लिए 22 जनवरी को अयोध्या में मैं गया था। मगर जहां तक सरकार की कार्रवाई की बात होती है, that is as I said, it has to be within the ambit of law. कानून की अपनी एक प्रक्रिया है। और मुझे, मैंने पहले भी इस बात को कहा कि Himachal Pradesh is not a banana republic, जहां पर सेंटिमेंट्स पे ही कार्य स-, अ, सरकार कार्य कर ले, ऐसा नहीं हो सकता है। We have to follow certain procedures, we have to follow the constitution. और जैसा मैंने विधानसभा में भी कहा, in this present case we have to follow the ambit of the municipal act जो इस पर्टिकुलर केस में लागू है।
Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.